Assalamu alaikum viewers, कैसे हैं आप सब, तो आज हम बनाने वाले हैं mango dessert, जो के बहुत जादा यमी होगा, बहुत easy सी recipe होगी, बहुत जल्दी बन जाएगी, तो चलिए अब हम आपको इसकी recipe बताते हैं, तो यहाँ पे हमने कुछ ले लिए है 5-6 आम, आप आपके हिसाब से ले सकते हैं, कि यह आम थोड़े बड़े थे तो इसलिए 6-7 आम जो थे वो इनफ थे, तो बस यहाँ पे हमने सारे आम का जो छिलका है वो बहुत ही अच्छ से निकाल लिये थे, और फिर उसके बाद हमने उसे ऐसे ही रफली चॉप कर लिये थे, और जो गुटली थी वो हमने उसे साइड म रख दिये थे, बस हमने सारे आम के छिलके निकालके और उसको हमने रफली चॉप करके साइड में रख दिये थे, तो चलिए अब हम आपको आगी की रेसिपी बताते हैं कर दो बाद हमने रख दो पर दो आपको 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 आ यहां पर आप देख सकते हैं हमारे जो सारे आम है वो बहुत ही अच्छे से चौप हो चुके है अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे तो यहां पर सबसे पहली बात आपको यह धियान रखनी है कि जब आप ग्राइंड करें तो आप इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं क्योंकि पानी मिलाने से क्या होगा जो हमारे डेजर्ट बनेगा ना तो वो अच्छे से नहीं जमेगा तो बस आपको एक बात का यही धियान रखना है कि आप इसमें पानी नहीं मिलाएंगे तो चलिए अब हम आगी की रेसिपी बताते है तो यहां पे हमने एक पैन ले लि कितने खटे है तो उस हिसाब से आप इसमें शुगर दाल सकते है तो यहां पे जो है हमने वन कप शुगर दाले है अब यहां पे हमने फ्लेम को मीडियम कर दिये थे और जब तक हमारे जो शुगर है वो अच्छे से डिजॉल्फ नहीं हो जाती हम इसमें तब तक स्टर करते बस आपको इसे ज्यादर नहीं पकाना है यानि कि जो एक स्ट्रिंग आती है आपको उतना नहीं पकानाए आ यूटर में अपको इसे नौर्मल ही रखना है जब तक के यह ठिक नहीं हो जाते है और इसका इस ऐसमें धाले मेच नहीं हो जाता है यहां पर आप देख सकते हैं, हमने कुछ 7 मिनिट के बाद चेक कर रहे थे, तो यह पूरी एक स्ट्रिंग नहीं बन रही थी, बस यही पॉइंट तक आपको पकाना है, अगर आप जादा पकाएंगे, तो जो हमारी स्ट्रिंग है, वो हो जाएगी, तो उतना हमें नहीं पकान तो बस आपको यह पॉइंट पर फ्लेम ओफ कर देनी हैं, यहां पर हमने ले लिये है, एक शीन, आप चाहे तो कोई भी एक प्लेट ले सकते हैं, यहां पर हमने असली घी डाल दिये हैं, और हम इसे बहुत ही अच्छे से हाथों से स्प्रेट कर लेंगे, आप कोई भी परत तो आप नीचे बहुत ही अच्छे से गी लगाई है अगर आपके पस गी अवेलेबल नहीं है तो आप उइल का यूज कर सकते है बस ऑईल का जो टेस्ट हो थोड़ा डिफरेंट आएंगा तो बस यहां पे हमने कॉर्नर पे भी बहुत अच्छे से जो है वो गी को स्प्रेड क कर लिए है बस हमने जो अभी मैंगो प्यूरी रेडी करे थे तो बस अब हम इसमें वही डाल देंगे आपको इसे फॉरन दालना है तो आपका जो भी प्लेट है या प्याला है या शीन है तो आप उसे रेडी रखिएगा क्योंकि फिर क्या होगा जो पतिला है उसमें ही यहां पे हमने जो प्यूरी है उसको भी बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लिए है अब हम इसे रेफ्रिजरेटर में रख देंगे कम से कम तीन घंटे के लिए अगर आपका तभी अच्छे से नहीं जमता है तो आप जाधा टाइम के लिए भी रख सकते है आप चार से कुछ तीन घंटे के लिए फिर चलिए अब हम आपको बताते है के तीन घंटे के बाद जो है हमारे डेजर्ट कैसा लग रहा है यह बहुत ही जादा यमी लगता है आप एक बना कर जरूर ट्राय करिएगा हमें कमेंट सेक्शन में भी बताईएगा के आपको यह रेसिपी कै कैसी लगी थी बस यहां पे जो है हमारा मैंगो डेजर्ट वो रेडी है अब हम इसे कट करेंगे और सर्फ करेंगे यह खाने में भी बहुत जादा टेस्टी लगता है तो बस आप एक बर जरूर राय करिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तो अगर लाइक करें सब्सक्राइब करें और एक बार यह मैंगो डिजर्ट बना कर जरूर ट्राय करें हमें कमेंट सेक्शन में भी बताईएगा आपको कैसी लगी थी दुआओं में याद रखिएगा जजाक अल्ला क्श्राइब सेक्शन में जरूर ट्राइब करें सेक्शन में भी बताफिएगा लेह जद्सक्राइब करें सेक्शन आपको कैसी लगे